सब्सक्राइब कीजिए asset yogi चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट फाइनेंस वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार, मेरा नाम मुकुल है और asset yogi में आपका स्वागत है, जहां हम फाइनेंस की नॉलेज को लॉक नहीं अनलॉक करते हैं। पिछले वीडियोस में हमने npv और irr की कैलकुलेशन देखी थी। मतलब अगर आप कोई इन्वेस्टमेंट एनालाइज कर रहे हैं या फिर कोई प्रोजेक्ट को आप एनालाइज कर रहे हैं, इवैल्यूएट कर रहे हैं, तो उसमें इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं, ये हमें npv और irr की कैलकुलेशन से पता चल जाता है। लेकिन अगर आपके पास मान लीजिए मल्टीपल प्रोजेक्ट्स के ऑप्शंस हैं, let's say project 1, project 2, project 3, और आप ये देखना चाहते हैं कि मेरे को कौन सा बेस्ट प्रोजेक्ट है इन्वेस्ट करने के लिए या फिर कौन सी मेरे लिए बेस्ट इन्वेस्टमेंट है पैसा लगाने के लिए, जब आपके पास पैसा लिमिटेड है, तो आप ये दोनों कैलकुलेशन कर सकते हैं npv और irr की। लेकिन दोनों के अंदर डिफरेंस आ जाता है, कई बार एक कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है। npv के हिसाब से हो सकता है प्रोजेक्ट 1 बेटर हो और irr के हिसाब से हो सकता है प्रोजेक्ट 2 बेटर हो। तो अब npv और irr में से आपको कौन सा मेट्रिक बेटर रहता है, कौन सा मेट्रिक चुनना चाहिए, यही हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि ये टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट है। अक्सर हमें ऐसे इन्वेस्टमेंट एनालिसिस करने ही पड़ते हैं अपनी आम जिंदगी में भी। चलते हैं सीधा ब्लैक बोर्ड की तरफ। मान लीजिए एक कंपनी के पास तीन चॉइसेस हैं, let's say project A, project B और प्रोजेक्ट सी में इन्वेस्ट करने के लिए। अब हो सकता है ये तीनों के तीनों प्रोजेक्ट्स को इवैल्यूएट कर रही हो कंपनी। तो अब यहाँ पे दो सिनेरियो बनते हैं। एक में तो मान लीजिए फंड्स की कोई कमी नहीं है कंपनी के पास और वो तीनों प्रोजेक्ट्स को इन्वेस्ट भी कर सकती है और तीनों प्रोजेक्ट्स को छोड़ भी सकती है, तो इंडिपेंडेंटली इवैल्यूएट कर रही है, कोई भी प्रोजेक्ट अच्छा लगा तो वहां पे इन्वेस्ट कर देगी। दूसरा सिनेरियो बनता है जहां पे कंपनी के पास फंड्स की कंस्ट्रेंट है, फंड्स वहां पे लिमिटेड हैं, तो हो सकता है सारे के सारे प्रोजेक्ट्स अच्छे हों, लेकिन फिर भी वो कहेगी कि मेरे को एक या दो प्रोजेक्ट में ही इन्वेस्ट करना है। तो वो हो सकता है अपनी रैंकिंग दे, लेट से उसके हिसाब से हो सकता है प्रोजेक्ट बी अच्छा हो, सबसे अच्छा हो, प्रोजेक्ट ए सेकंड नंबर पे आता हो और प्रोजेक्ट सी थर्ड नंबर पे आता हो। तो अगर उसको एक ही प्रोजेक्ट चूज करना होगा तो वो कहेगी कि मेरे को प्रोजेक्ट बी में पैसा लगाना है। तो अब ये रैंकिंग कैसे होती है, यही हमें इस वीडियो में समझना है। तो देखिए, जैसा सिनेरियो 1 की मैंने पहले आपसे बात करी कि अगर फंड्स का कोई कंस्ट्रेंट नहीं है, इंडिपेंडेंटली सारे प्रोजेक्ट्स को इवैल्यूएट कर रही है कंपनी, तो उस केस में हमने देखा था कि हम कैसे निकाल सकते हैं कि एक प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। हमने कहा था अगर उसकी npv पॉजिटिव आ जाती है, मोर देन जीरो आ जाती है at a discount rate of expected returns, मतलब अगर मान लीजिए वो कंपनी 12% के एक्सपेक्टेड रिटर्न्स हैं उसके, मैं यहां पे एक्सपेक्टेड रिटर्न्स के ऊपर ही लिख देता हूं 12%, तो अगर मान लीजिए npv उसकी 12% के हिसाब से जो भी उस कंपनी के एक्सपेक्टेड रिटर्न्स हैं, जहां पे भी उसको मैक्सिमम रिटर्न्स मिलते हैं अपने किसी भी प्रोजेक्ट के अंदर, तो उसके हिसाब से अगर NPV पॉजिटिव आ जाती है तो वो प्रोजेक्ट येस हो जाता है। तो ऐसे केस के अंदर प्रोजेक्ट ए, प्रोजेक्ट बी और प्रोजेक्ट सी तीनों के तीनों येस हो सकते हैं अगर वो ये क्राइटेरिया मीट कर जाते हैं। सिमिलरली IRR अगर कॉस्ट ऑफ कैपिटल से ज्यादा हो जाता है, मान लीजिए आपने ये इंटरेस्ट रेट पे कुछ पैसा उठाया हुआ है, जितनी भी आप उसके अंदर कैपिटल डाल रहे हैं वो अगर आपने किसी इंटरेस्ट रेट के ऊपर उठाई है और हमारा IRR उससे ज्यादा हो जाता है तो भी हम उस प्रोजेक्ट के अंदर निवेश कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका लोन इंटरेस्ट रेट 11% का है और आपका IRR 15% का आ जाता है तो डेफिनेटली ये ज्यादा है और ऐसे प्रोजेक्ट के अंदर भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो ऐसे केस में भी सारे प्रोजेक्ट रिजेक्ट हो सकते हैं और सारे प्रोजेक्ट एक्सेप्ट भी हो सकते हैं अगर ये दोनों क्राइटेरिया मीट हो जाते हैं। तो यहां पे आप कंबाइंड व्यू भी ले सकते हैं, NPV और IRR दोनों कैलकुलेट करके भी ले सकते हैं। अब सेकेंड सिनेरियो की जो बात आती है, अगर फंड्स लिमिटेड हैं तो कंपनी चूज करेगी इन प्रोजेक्ट्स के बीच में। तो जैसा हमने यहां कहा कि वो अपनी एक रैंक देगी 1, 2 या 3 करके कि कौन सा सबसे बेटर प्रोजेक्ट है। अब ये रैंक किस तरीके से मिलेगी ये डिपेंड करता है कि आप NPV के हिसाब से देख रहे हैं या IRR के हिसाब से। तो यहां पे कई बार कॉन्फ्लिक्ट आ जाता है। अब हम वो सिचुएशंस देखते हैं कि किस तरीके का कॉन्फ्लिक्ट आ जाता है। तो देखिए, पहले मैं फिर से एक बार रिपीट कर देता हूं। अब हम जो NPV वर्सेस IRR की जो बात कर रहे हैं वो खाली सेकंड सिनेरियो की बात कर रहे हैं, जहां पे फंड्स लिमिटेड हैं और जहां पे हम प्रोजेक्ट्स में सेलेक्ट करना चाहते हैं कि हम एक ही प्रोजेक्ट करें या सिर्फ दो करें या फिर हमारे पास जितने फंड्स हैं उसके अंदर कौन सा प्रोजेक्ट हो सकता है। तो ऐसे केस के अंदर हम पहला सिनेरियो देखते हैं कि साइज ऑफ प्रोजेक्ट पे NPV और IRR का कॉन्फ्लिक्ट होता है, राइट। अब ये कॉन्फ्लिक्ट कैसे होता है इसको मैं एग्जांपल से आपको समझाता हूं। मान लीजिए दो प्रोजेक्ट्स हम कंसिडर कर रहे हैं, प्रोजेक्ट ए और प्रोजेक्ट बी। अब ये एक साल का ही प्रोजेक्ट है, दोनों के दोनों हम एक साल के प्रोजेक्ट ही इवैल्यूएट कर रहे हैं। प्रोजेक्ट ए के अंदर तो आपका 1 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट है आज की डेट में, तो ये मैंने -1 लाख लिख दिया यहाँ पे। और आपके पहले साल में मतलब एक साल के बाद 1.5 लाख रुपए आ जाते हैं वहां से। तो इस केस में क्या होता है, आप IRR calculate करेंगे, आपका 50% का IRR आ गया, राइट। फिर net present value आप कैलकुलेट करेंगे तो ये आपकी 37,557.87 आ गई। अब थोड़ा सा आप यहां पे ध्यान दीजिए, NPV मैंने किस रेट पे कैलकुलेट करी है, राइट। तो देखिए यहां पे मैंने ये 7% पे कैलकुलेट करी है, यहां पे मैंने 12% पे कैलकुलेट नहीं करी है। एक्सपेक्टेड रिटर्न्स कंपनी के 12% हो सकते हैं, लेकिन जब आप NPV और IRR को कंपेयर करेंगे, दो प्रोजेक्ट्स को NPV या IRR के हिसाब से कंपेयर करेंगे, तो आप क्या करेंगे, डिस्काउंट रेट जो होगा वो आपको रिस्क फ्री इंटरेस्ट रेट लेना है। आप इस बात का थोड़ा सा यहां पे ध्यान रखिए। तो ये रिस्क फ्री इंटरेस्ट रेट लीजिए यहां पे आप। ये मैं इसीलिए कह रहा हूं क्योंकि ये रिस्क फ्री इंटरेस्ट रेट आपको बैठे बिठाए मिल सकता है। ये आपको खाली बैंक के अंदर पैसा डालना है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप एफडी के अंदर पैसा डाल देते हैं, ये मैंने एफडी का ही आज का इंटरेस्ट रेट लिया है 7% का, तो आपको बैठे बिठाए कुछ नहीं करना है, ये पैसा आपको मिलता रहेगा, राइट। तो हम चाहते हैं कि अगर हम कोई प्रोजेक्ट करें तो उससे बेटर हमको क्या मिले, राइट। तो NPV अगर आप 7% के हिसाब से कैलकुलेट करते हैं तो ये जो अमाउंट आता है ये एक्चुअली वेल्थ एडेड है टू the company. तो इसको हम कह सकते हैं ये दोनों ही केसेस में ये रियल वेल्थ एडेड है, राइट। तो इसीलिए हमने ये 7% पे NPV कैलकुलेट करी है। अब देखिए प्रोजेक्ट बी के अंदर आप हो सकता है 3 लाख रुपए लगा रहे हो और 4,20,000 आपको पहले साल में आ रहा है। देखिए अब यहाँ पे IRR तो कम है, यहाँ पे IRR 40% आ रहा है, पहले वाले केस में आपका IRR 50% आ रहा है, लेकिन NPV यहाँ पे ज्यादा आ रही है, यहाँ पे 86,470 की आ रही है, राइट। दोनों के अंदर डिफरेंस जो है वो करीब करीब 50,000 रुपए का है NPV के अंदर। तो देखिए अब IRR के हिसाब से देखेंगे तो आप कहेंगे कि हमें प्रोजेक्ट ए करना चाहिए, लेकिन NPV के हिसाब से कहेंगे तो आप कहेंगे कि हमें प्रोजेक्ट बी करना चाहिए क्योंकि NPV इसकी ज्यादा है। तो हमें कौन सा प्रोजेक्ट सेलेक्ट करना चाहिए और IRR या NPV दोनों में से कौन सा बेटर मैट्रिक है जिसके हिसाब से हम सेलेक्ट करें। तो यहां पे एकदम मैं आपको क्लियरली बता देता हूं, NPV बेटर मैट्रिक होता है। क्यों? क्योंकि जैसा हमने यहां पे बात करी कि ये आपको एक्चुअल वेल्थ एडेड दे रहा है कि आपकी जेब में एक्स्ट्रा पैसे कितने आए। तो आपकी जेब में 50,000 रुपए यहां पे एक्स्ट्रा पैसे आए, भले ही आपने एक्स्ट्रा इन्वेस्टमेंट करी। हो सकता है आपके जो बाकी के 2 लाख हैं, अगर आप मान लीजिए यहां इन्वेस्ट करते 1 लाख रुपए यहां इन्वेस्ट करते, बाकी के 2 लाख आपके बैंक में पड़े रहते जो आपको खाली 7% के रिटर्न्स देते, राइट। तो यहां पे अगर आपके पास 3 लाख रुपए हैं तो बेटर आपके लिए यही है कि इन दोनों प्रोजेक्ट्स में से आप प्रोजेक्ट बी चूज कीजिए, और क्योंकि वो आपको 50,000 आपके बैंक अकाउंट में एक्स्ट्रा पैसे दे देगा एक साल के बाद, तो इसीलिए NPV हमेशा बेटर होता है अगर दोनों में कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है, अगर आपको प्रोजेक्ट्स चूज करने हैं तो। फिर दूसरा कॉन्फ्लिक्ट कहां आता है, कई बार प्रोजेक्ट के जो कैश फ्लोज होते हैं उसके टाइमिंग में भी बहुत फर्क होता है। तो इसका भी एक एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए प्रोजेक्ट ए और प्रोजेक्ट बी दोनों के अंदर ही आप 1 लाख रुपए इन्वेस्ट कर सकते हैं, राइट। अब हम यहाँ पे डिफरेंस अमाउंट में नहीं बता रहे हैं, यहाँ पे खाली कैश फ्लोज के अंदर डिफरेंस आ रहा है, अमाउंट सेम है। पहले वाले प्रोजेक्ट के अंदर आपको एक साल बाद ही 1.5 लाख रुपए आ जाते हैं, बाकी का 0-0 हो जाता है, एक साल बाद में ही आपको सारे पैसे आ जाते हैं। दूसरे प्रोजेक्ट में आपको पहले 2 साल कुछ नहीं आता है, लेकिन तीसरे साल में आपको 2,20,000 रुपए मिल जाते हैं। तो अब ऐसे केस में पहले वाले प्रोजेक्ट में आपका IRR बनता है 50% और दूसरे केस में आपका IRR बनता है 30%। और यहां पे भी आपको क्या करना है, NPV जो है वो 7% पे ही कैलकुलेट करनी है, रिस्क फ्री इंटरेस्ट रेट पे करनी है। तो अब यहां पे NPV आपकी आ गई सेम 37,557 रुपए और दूसरे केस में यहां पे आ गई 74,379 रुपए। अब यहां पे भी देखिए NPV ज्यादा हो रही है, राइट, और यहां पे IRR पहले वाले केस में ज्यादा हो रहा है।
तो यहां पे भी आपको क्या करना है, npv के हिसाब से ही प्रोजेक्ट सेलेक्ट करना है। तो जहां पे भी npv ज्यादा होगी वहीं पे आपकी वेल्थ ज्यादा ऐड होगी, भले ही कैश फ्लोज में डिफरेंस हो, टाइमिंग में डिफरेंस हो, चाहे साइज ऑफ the project में भी डिफरेंस हो, तो भी आपको यह देखना है कि भाई मेरी जेब में फाइनली पैसा कितना आया, राइट। तो आपको यही देखना है, इसीलिए npv हमेशा एक बेटर मेजर है। तो आप इसमें दो बात का हमेशा ध्यान रखिए। पहली तो ये, यहाँ पे डिस्काउंट रेट बहुत मैटर कर जाता है। यहाँ पे सबसे ज्यादा कंफ्यूजन होती है, आपको बहुत सारे इसी टॉपिक के ऊपर ग्राफ्स देखने को मिलेंगे, उसमें बहुत ज्यादा कंफ्यूजन हो जाती है। तो आपने क्या करना है, रिस्क फ्री इंटरेस्ट रेट लेना है। रिस्क फ्री इंटरेस्ट रेट जब आप ये npv कैलकुलेट करेंगे तो आप यहाँ पे रिस्क फ्री इंटरेस्ट रेट लीजिए, एक्सपेक्टेड रिटर्न्स यहाँ पे मत डालिए और ना ही यहाँ पे आप अपनी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट ऑफ कैपिटल, मतलब कॉस्ट ऑफ कैपिटल का ये है कि अगर आपने कोई पैसा उधार लिया है, लोन पे लिया है, तो वो नहीं डालना है यहाँ पे। यहाँ पे आपको रिस्क फ्री इंटरेस्ट रेट डालना है which can be earned without any risk and effort। आपको कोई रिस्क नहीं लेना है और आपका पैसा बैंक में पड़ा है, वो ऑटोमेटिकली ग्रो हो रहा है, ऐसे वाला आपको डिस्काउंट रेट लेना है। दूसरी बात, npv हमेशा बेटर मेजर है अगर आपको दोनों में चूज करना हो, IRR और npv में, क्योंकि npv से आपको एक्चुअल वेल्थ एडेड मिल जाती है, तो आपकी जेब में फाइनल कितना पैसा आता है वो मैटर करता है। तो I think मैंने यहाँ पे सारे सिनेरियोज कवर कर लिए हैं npv और IRR के। उम्मीद करता हूं ये कंसेप्ट आपको एग्जैक्टली क्लियर हो गया होगा।
तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। अगर आपके कुछ सुझाव हैं या आप कोई फीडबैक देना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या इस चैनल से रिलेटेड, तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। मैं हर रोज इसी तरीके के फाइनेंस और इन्वेस्टमेंट रिलेटेड इंटरेस्टिंग टॉपिक्स यहाँ पे इस चैनल पे शेयर करता रहता हूँ। तो आपने इस चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे से सब्सक्राइब करके अपने फोन में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, जिससे आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक सीखते रहिए, कमाते रहिए और खुश रहिए।